पूरे विश्व में विश्व पर्यावरंड दिवसमन आया जा रहा है इसी कड़ी में कुल्लू में भी कन्या सीनियर सिकंडरी स्कूल की छात्राओं ने शहर में पर्यावरंड सरक्षन को लेकर जागरुकता रैली निकाली स्कूली छात्राओं ने शहर भर में रैली निकाल कर लोगों को पेड़ पौधे लगाने के लिए जागरुक किया और कूडे कच्रे को इधर उधर ना फेके इसके लिए भी जागरुक किया ताकि आने वाली पिडियों को एक अच्छा पर्यावरंड मिल सके इस मौके पर स्कूल के शिक्षक वीरभदर सिंग ने कहा कि आज पूरे विश्व में विश्व पर्यावरंड दिवस्मन आया जा रहा है इसी उपलक्ष में कन्या सीनियर सेकंडरी स्कूल सुल्तानपूर की शात्राओं ने सुल्तानपूर स्कूल से लेकर ढालपूर बाजार होते हुए सभी लोगों को पर्यावरंड सरक्षण के लिए संदिश दिया उन्होंने कहा कि आज जिस प्रकार हमारा परियावरन जिस गती से प्रदूशित हो रहा है उसे बचाने के लिए हमें जागरुक होना जरूरी है सुल्तानपूर स्कूल से लेके ढालपूर होते हुए पूरे लोगों को जागरुक किया क्योंकि आज जो है हमारा परियावरन जिस गती से प्रदूशित हो रहा है उसको बचाने के लिए हमें जागरुक होना पड़ेगा नहीं तो एक दिन ऐसा आएगा कि इंसान इस धर्ती स जाएगा और हमारी छात्राएं इन्होंने जो है पेंटिंग के माध्यम से और यह जो रेली निकाली है इसी माधियम से जो है पूरे इस कुल्लू शहर को अपने स्थर पर जितना यह आइन पकर सकते थे जागरुक करने की कोशि़िश कि मैं कहूंगा कि एक महतुपूण प् देश और पूरे विश्व के स्तरपे है क्योंकि परियावरन का जो प्रभाव है आज एक स्तरपे नहीं होता है पूरे विश्व स्तरपे होता है अगर विश्व स्तरपे इसका समाधान नहीं निकालेंगे तो एक दिन जो है ये परियावरन ही हमारे लिए एक विकट प्रॉब जिले भर में परियावरन सेलक्षन के प्रती लोग जागरुक रहें और कुड़ा कच्रा इधर उदर ना फेकें और पेड़ पॉधी हर साल लगें ताकि आने वाली पेड़ी को भी भविश्य में एक अच्छा परियावरन मिल सकें किसी जो भी यहां पें गंदगी है हमें उसे अच्छी तरह से मिटाने कोशिश करेंगे और इस熱 रैलियु के माध्यों पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्ट्रेग्राम पेज हिमाचल.केस्री